हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब लोग? तो आप लोगों के बहुत ज़्यादा मैसेज आते हैं व्हाट्सएप पे, कॉल भी बहुत ज़्यादा आता है। तो सबसे ज़्यादा जो मैसेज आ रहा है वो आ रहा है कि आंसर की कब तक आ जाएगा, आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। उसके अलावा जो मैसेज आ रहा है वो आ रहा है कि रिजल्ट कब आ जाएगा। फिर मैसेज आ रहा है कि मेरा नहीं हुआ, मैं क्या करूँ। और जो मैसेज आ रहा है वो अभी जैसे सुबह से बहुत सारे स्टूडेंट ने कॉल किया कि मैंने अभी बीएड में एडमिशन लिया है, डीएलएड में एडमिशन लिया है, नेक्स्ट ctet कब होगा, उसके लिए आप क्लास कब से तैयारी कब से शुरू करेंगे, कब से आप क्लास लेना शुरू करेंगे ctet के लिए। तो इन सारे सवालों के जवाब के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो देखिए एक एक करके बात करते हैं। तो अगर हम पहले बात करें आंसर की की तो आंसर की जो है वो आपका लगभग पंद्रह दिन में आता है अक्सर, ठीक है। पंद्रह दिन, जैसे मान लीजिए कि आपका सात जुलाई को एग्जाम हुआ है, तो आप ये मान के चलिए कि इक्कीस जुलाई तक जो है आपका आंसर की आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि पिछले बार भी जो है आपका हुआ था एग्जाम, तो लगभग में उतने दिन के बाद, जैसे 21 जनवरी को एग्जाम हुआ था तो 7 फरवरी को आंसर की आ गया था, अगर आप चेक करेंगे तो, ठीक है। तो 7 तारीख को अगर एग्जाम हुआ है तो 21 या बहुत ज़्यादा होगा तो 22-23 ये मान के चलिए, तब तक आपका आंसर की आएगा। और होता क्या है, जितने लोग भी एग्जाम देते हैं, जितने स्टूडेंट एग्जाम देते हैं, उनका सबका क्या होता है, ओ एम आर स्कैन होता है, ठीक है। और वो ओ एम आर स्कैन करके अपलोड किया जाता है। तो ये जो प्रोसेस होता है इसी में पंद्रह बीस दिन लगते हैं। तो सबका ओ एम आर स्कैन करके अपलोड किया जाएगा और 21, 22, मैक्सिमम 23 तक में आपको आंसर के की जो है वो दे दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद रिजल्ट कब आएगा, तो रिजल्ट भी जो है आपका एक महीना के अंदर ही आएगा, ठीक है। आप मान के चलिए अगस्त का जो पहला सप्ताह होगा उसमें आपका रिजल्ट आ जाएगा। ये तो हो गई दूसरी बात। अब नहीं हो रहा है तो क्या करें, नहीं जिसका हो रहा है उसका क्यों नहीं हो रहा है पता है, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, प्रॉपर तैयारी नहीं करते, बस सोचते हैं निगेटिव पॉजिटिव वर्ड पढ़ लेते हैं, टैग वर्ड पढ़ लेते हैं, शॉर्टकट खोजते हैं। तो क्लियर करके बता देते हैं, शॉर्टकट खोजने वालों का नहीं होगा, आपको प्रॉपर मेहनत करना पड़ेगा। अब जैसे कल कुछ लड़की कॉल कर रही थी कि मेरे बच्चे हैं, मैं नहीं मैनेज कर पा रही हूँ, मैं नहीं पढ़ पा रही हूँ, मुझे पढ़, मैं आपसे जुड़ी तो हूँ लेकिन आपका वीडियो देख नहीं पा रही हूँ। तो सिर्फ जुड़े रहने से नहीं होगा, आपको वीडियो देखना पड़ेगा, आपको टाइम निकालना पड़ेगा। कोई आपके बदले में नहीं पढ़ सकता ना, पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा, मेहनत तो आप ही को करनी पड़ेगी। तो ये बहाना नहीं चलेगा ना कि मेरे मेरे बच्चे हैं, मैं नहीं पढ़ पाती हूँ। पढ़ना तो पड़ेगा ही, बिना पढ़े हो सकता है? तो पढ़ाई का कोई सब्सटीट्यूशन नहीं है, मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा, प्रॉपर सिलेबस पढ़ना पड़ेगा, सारा टॉपिक समझना पड़ेगा, ठीक है। तो जिसका नहीं हो रहा है वो क्या करेंगे, वो अभी से cdp का सारा चैप्टर पढ़ाया हुआ है, वो जा करके cdp का जो चैप्टर है, cdp चैप्टर नाम से प्लेलिस्ट है यूट्यूब पर, बिल्कुल फ्री में है, इसको आप सारा चैप्टर अभी से जाके समझेंगे। जिनका नहीं हो रहा है, लास्ट टाइम पे जगेंगे तो नहीं होगा, ठीक है। और ये चैप्टर वाइज आपको टेस्ट भी मिल जाएगा, चैप्टर वाइज टेस्ट जो है ये भी आपका 99 का जो PYQ है उसके साथ फ्री है। तो जब आप सारा चैप्टर देख लेंगे ना, उसके बाद आपसे PYQ बनेगा, लेकिन PYQ का जो टेस्ट है वो उसके साथ ये चैप्टर वाइज टेस्ट फ्री है। तो अभी से आप तैयारी करिए, ठीक है। और जिनका हो रहा है, कुछ लोग ऐसे हैं जिनका हो रहा है, मतलब जोड़ के देख लिया भाई मेरा हंड्रेड प्लस है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे मैसेज आए व्हाट्सएप पे कि मेरा 105 बन रहा है, 104 बन रहा है, 110 बन रहा है। तो जिसका भी ऐसा है कि हो रहा है वो क्या करेंगे, देखिए किसी भी वैकेंसी के लिए वेट मत करिए कि बीपीएससी का वैकेंसी आएगा, यूपी टेट का वैकेंसी आएगा या सुपर टेट का वैकेंसी आएगा, उसके बाद हम पढ़ना शुरू करेंगे। चाहे आप, आपने अभी बीएड डीएलएड में एडमिशन लिया है, आप ctet के लिए पढ़ना चाह रहे हैं या आपने ctet का एग्जाम दिया, आप बीपीएससी के लिए पढ़ना चाह रहे हैं, वेट किसी को नहीं करना है। आप देखते होंगे बिहार में जब बीपीएससी का एग्जाम होता है तो अचानक से निकलता है, पंद्रह दिन पहले बता दिया जाता है कि पंद्रह दिन के बाद आपका एग्जाम होगा। और चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, ctet हो या बीपीएससी हो या कोई भी एग्जाम हो, पंद्रह दिन में तैयारी पूरा नहीं होता है, ठीक है। किसी का भी तैयारी पंद्रह दिन में नहीं होगा, आपको कम से कम छः महीना चाहिए, ठीक है। आपको कम से कम सिक्स मंथ चाहिए तैयारी के लिए। तो आप लोग क्या करेंगे, जो लोग भी पीआर पीआरटी के लिए अगर सोच रहे हैं कि हमको बीपीएससी पीआरटी की तैयारी करनी है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिक्स से टेंथ तक का ऑल सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, all subject NCERT, all subject NCERT, ठीक है। और ये एनसीईआरटी जो है ना, आप चैप्टर वाइज पढ़ेंगे और आपको टेस्ट जो है वो सिर्फ 99 में ही मिलेगा। अगर आप Learn With Sweety app download करेंगे तो 99 में ही आपको सारे जितने भी एनसीईआरटी में चैप्टर हैं सबका टेस्ट जो है वो 99 में ही मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको एनसीईआरटी का सारा चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यही किसी भी एग्जाम का बेस होता है, ठीक है। और ये टेलीग्राम चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ये व्हाट्सअप है जिस पे आप मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। कॉल नहीं करिएगा, व्हाट्सअप मैसेज ही करिएगा। और जो स्टूडेंट अभी पूछ रहे थे कि आप नेक्स्ट ctet जो है उसकी तैयारी कब से शुरू करवाएंगे, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि नेक्स्ट ctet की तैयारी कब से शुरू करवाएंगे। तो तैयारी शुरू करवाने के आप आशा में मत रहिए, क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा होता है, पढ़ाई बहुत ज़्यादा करनी होती है। प्लेलिस्ट में जितना भी cdp का वीडियो है, हिंदी का वीडियो है, मैथ का है, सब देखिए। रिजल्ट उन्हीं का आता है जो प्रॉपर सिक्स मंथ लगे रहते हैं। जो लास्ट में दस दिन पंद्रह दिन पहले जगते हैं उनका रिजल्ट नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग अभी से मेहनत करिए, अभी से लग जाइए, क्योंकि जब बीपीएससी का फॉर्म निकल गया या कोई फॉर्म निकल गया फिर आपको टाइम उतना नहीं मिलेगा कि आप तैयारी कर ले। तो तैयारी आपको पहले से ही करके रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, ऑल the best.